अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाकर Power Of knowledge के नए वीडियोस को सबसे पहले पाइए।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका इस video में। दोस्तों, इस video में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Paracetamol paediatric Oral solution. दोस्तों, ये बच्चों को दी जाने वाली ओरल suspension है। इसके क्या-क्या यूजेस हैं, इसको आप किन कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं और यूज़ करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना है, इस video में इस पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। तो video के आखिर तक मेरे साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं कि इसके अंदर कंपोजिशन क्या है। दोस्तों, इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें सिर्फ Paracetamol है और दोस्तों ये ओरल suspension है बच्चों को दी। अगर, अगर आप ये देखते हैं कि ये paediatric, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, तो समझ जाइए कि ये बच्चों को दिया जाने वाला प्रोडक्ट है। किसी भी प्रोडक्ट पर आप अगर paediatric देखते हैं तो समझ जाइए ये बच्चों के लिए है। तो दोस्तों, इसमें Paracetamol है। Paracetamol जो है वो सर्दी, खांसी, बुखार और माइल्ड पेन जो होता है, मॉडरेट पेन के लिए यूज़ किया जाता है। तो जब कभी भी बच्चों को सर्दी, खांसी या बुखार की अगर शिकायत है या अगर उनके बदन में कोई भी छोटा-मोटा दर्द वगैरह होता है, पेन होता है, तो ये उस टाइम रिकमेंड किया जाता है। और दोस्तों, इसके अंदर जो जानकारी दी गई है ये सिक्सटी एम एल का है। और इसको यूज़ करने से पहले दोस्तों किन बातों का ध्यान रखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, इसको यूज़ करने से पहले आप कोई भी suspension यूज़ करें, उसको यूज़ करने से पहले आपको अच्छे से शेक करना है। और दोस्तों, इसको सनलाइट आन, सनलाइट में आने से, डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से आपको इसे बचाना है और इसको ड्राई और कूल प्लेस पर रखना है। और दोस्तों, ये तो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ कि जब कभी भी बच्चों को इस तरीके की प्रॉब्लम होती है, सर्दी, खांसी, बुखार या माइल्ड पेन, तो ये उन कंडीशन में दिया जाता है। लेकिन दोस्तों, इसको यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि हो सकता है कि आपके बेबी को कोई और शिकायत हो और वो डॉक्टर बेटर बता सकते हैं आपको। जो, जो भी उनको बच्चों को अगर प्रॉब्लम है तो यूज़ करने से पहले बच्चों को डॉक्टर से कंसर्न ज़रूर कर लें। और दोस्तों, इसको ड्राई और कूल प्लेस पर रखना है और सनलाइट से डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से बचाना है और बच्चों से भी इसे दूर रखिए। और दोस्तों, अगर इसकी बात करें कि इसके side effects क्या-क्या हो सकते हैं, तो दोस्तों हो सकता है कि बच्चों को उल्टी वगैरह जैसा लगे, पेट में मरोड़ जैसा भी हो सकता है, हो सकता है कि गला वगैरह जो है वो ड्राई हो जाए। और दोस्तों, एलर्जिक रिएक्शन अगर हो सक, हो, होते हैं तो उसमें स्किन रैशेज़ वगैरह हो सकते हैं। हो सकता है कि उनको जो है स्किन का जो कलर चेंज हो जाए, आ, पेट में दुखना भी हो सकता है, उल्टी वगैरह भी हो सकती है दोस्तों। और अगर दोस्तों इसके अलावा भी कोई आपको रिएक्शन होते हैं या एलर्जिक हो या उसके अलावा भी कोई भी रिएक्शन होते हैं, तो इसको यूज़ करना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर से कंसर्न ज़रूर करें। अगर दोस्तों आपके बच्चों को पहले से ही कोई प्रॉब्लम है, यानी उनको कोई एलर्जिक रिएक्शन है या फिर पहले से ही अगर उनको कोई और शिकायत है, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर पहले ही बता दें ताकि वो आपको इसके अल्टरनेट में कोई दूसरी medicine दे सके। तो दोस्तों, इस video में बस इतना ही। आपको अगर ये video पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इसको लाइक करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले video में। अपने बच्चों का ध्यान रखिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you, bye.